पेट्रोल-डीजल की बढ़ती कीमतों के खिलाफ कांग्रेस का देशव्यापी प्रदर्शन। राहुल गांधी पहुंचे विजय चौक, बोले सरकार का एजेंडा साफ है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्पिता राजपूत, आप देख रहे हैं Prime News24। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में लगातार बढ़ोतरी के बाद आज कांग्रेस देशव्यापी प्रदर्शन कर रही है। इस प्रदर्शन में कांग्रेस नेता राहुल गांधी भी शामिल हुए। राहुल गांधी ने कहा कि पिछले 10 दिन में 9 बार पेट्रोल-डीजल के दाम बढ़ाए गए हैं और इसका परिणाम मध्यम वर्ग और गरीब लोगों पर पड़ रहा है। हमारी मांग है कि सरकार पेट्रोल-डीजल के दामों को बढ़ाना बंद करे। पूरे देश में हमारा प्रदर्शन चलेगा और काफी दिनों तक चलेगा। प्रदर्शन के दौरान सभी नेता चुनाव खत्म, लूट चालू के नारे लगाते नजर आएंगे। कांग्रेस नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि हर दिन पेट्रोल, डीजल और अन्य चीजों के दाम अनावश्यक बढ़ रहे हैं। इसका परिणाम आवश्यक वस्तुओं पर हो रहा है, इसलिए आज हम राहुल गांधी के नेतृत्व में प्रदर्शन कर रहे हैं। कांग्रेस की मांग है कि यूपीए सरकार के दौरान जो कीमतें थीं वो किया जाना चाहिए। कांग्रेस सांसद अधीर रंजन चौधरी ने कहा, हमने भविष्यवाणी की थी कि जैसे ही पांच राज्यों में चुनाव समाप्त होंगे, पेट्रोल-डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी की जाएगी। हम मांग करते हैं कि पेट्रोल-डीजल की कीमतों को वापस लाया जाए। पेट्रोल-डीजल की बढ़ती कीमतों से जनता को हो रही मुश्किलों को सरकार समझ नहीं पा रही है। Prime News24 के लिए अर्पिता राजपूत की रिपोर्ट।
आज यहाँ अ, हमारे कांग्रेस पार्टी के एमपीज और देश में हर स्टेट में हर कैपिटल में डिस्ट्रिक्ट्स और ब्लॉक्स में कांग्रेस पार्टी अ, जो प्राइस राइज है अ, और ख़ास तौर से जो पेट्रोल और डीजल की प्राइस राइज है अ, उस पर एजिटेशन कर रही है। पिछले दस दिन में नौ बार अ, पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस बढ़ाए गए हैं और इसकी चोट डायरेक्टली सबसे गरीब मिडिल क्लास लोगों को पड़ती है। हमारी मांग है कि ये जो प्राइसेस बढ़ती जा रही हैं, महंगाई बढ़ती जा रही है और जो पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ते जा रहे हैं, इनको सरकार कंट्रोल करे और पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ाना बंद करे। तो इसलिए हम सब यहाँ आए हैं। अ, पूरे देश में ये हमारा प्रोटेस्ट चलेगा, काफ़ी दिनों के लिए चलेगा। तो ये ये हमारा मैसेज है।